हलो दोस्तो दीपिलेक टोनिशलेब में आपका बहुत-बहुत सोगा थे आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा ये जो टीवी के अंदर प्रॉब्लेम आपको दिख रहा होगा फिलिकरिंग का प्रॉब्लेम और उसके साथ-साथ आपको लाइनिंग और हॉइट डिस्पले भी आपको थोड़ा-थोड़ा दिखने को मिलेंगे सबसे पहले आप ध्यान से देखिए इस टीवी की प्रॉब्लेम को ये हमारा वीडियो का लेडि टीवी है तो देखिए हमारे पास थोड़ा-थोड़ा फ्लिकिंग कर रहा है हमारा डिस्पले और उसके साथ-सा थोड़ा-सा लाइनिंग और उसके साथ-साथ हॉइट डिस्पले तो इसको ठीक करने का जो प्रॉसेस है किस तरीके से मैंने इस्टेप-बाइ-स्टेप फॉलो मतला अपलाई करके मैंने इसको ठीक किया हूँ आपको बताऊंगा क्योंकि यह जो अभी आपको दिख रहा होगा फुटेज यह फुटेज जब मैंने पास इस टीबी आया था तब मैंने इसको रेकॉर्ड करके रखा था और मैं आपको दखाऊंगा कि ठीक करने के बाद मैंने क्या-क्या प्रॉसेस फॉलो किया हूँ वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा उसके बाद चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो तो सबसे पहले आप इस टीवी का पैनेल देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे दिख रहा होगा पैनेल का जो नंबर है वो है एम और नाइन फाइट मतला आप 19.5 इंच का यह पैनेल है और इस तरह के अगर प्रॉब्लेम किसी भी पैनेल के अंदर आएंगे तो सबसे पहले आपको गेट वोल्टेज चेक करना होगा तो यहाँ पे देखिए इस पैनेल के अंदर यहाँ पे साथ जो अलगला आपको डॉट दिख रहा होगा इस में से 6 हमारा गेट वोल्टेज है और एक स्टीवी पी है आप अच्छे से यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक एक करके अब देखें 1,2,3,4,5,6,7 तो इसका जो 6 है मतलब 6 पॉइंट है इसका गेट वोल्टेज के लिए और एक स्टीवी पी वोल्टेज के लिए और यह जो 6 वोल्टेज है यह हमरा CKV जो आपको पता होगा डॉबल एमेज के लिए काट किया जाता है वो ही हमरा यह वोल्टे बता दूँगा कि हमारे जो ट्रेनिंग है नेक्स ट्रेनिंग मुंबाई में है फेबरारी 2020 में तो अगर आप ट्रेनिंग लेना चाते हो तो उपर दिया हुआ इस नंबर से आप कॉन्टेक कर सकते हो हमारे साथ और उससे भी पहले हमने यहां पे देखिए कुछ और चीज आपको दिखाना चाहूंगा कि बहुती अच्छी चीज़े आपको देखने को नहीं मिलेगा किसी और वीडियो के अंदर तो यहां पे आप ध्यान दीजिएगा हमारा जितने सारे गेट वोल्टेज था वो सारे के सारे कट कर दिया हूँ उसके साथ साथ एस टीबी फी वोल इस पैनल के अंदर था वो सारे गेट वोल्टेज इसको हमने कट कर दिया हूँ लेफ्ट साइट से पैनल के लेफ्ट साइट से हमने कट कर दिया हूँ और उसके बाद हमारा जो पैनले वो बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है और साउंड के साथ हमारा कोई लेना देना न फेले हमने तीन कट किया फिर भी ठिक नहीं हुआ जैसे हमने सारे के सारे गेट वोल्टेज की लाइनिंग को यानि के ट्रेक को कट कर या करा और हमारा पिक्चर ठिक हो गया इसको रिपेर कनने में लगबग देर घंटल लगा है तो अगर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो हमारे साथ contact कर सकते हो तो thank you guys हम फिर मिलेंगे तो चैनल को सब्स्राइबर के जुरे रहिए